ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ जहाँ भी होंगे सुरक्षित होंगे और खुशहाल होंगे। दोस्तों, कल 6 दिसंबर थी, वही 6 दिसंबर जिस दिन बाबरी मस्जिद का ढांचा गिरा दिया गया था, तहस नहस कर दिया गया था। उसी 6 दिसंबर को यानी कल के दिन एक और अच्छी खबर आई। जितेंद्र नारायण जी की घर वापसी हुई, यानी Wasim Rizvi जो पूर्व प्रमुख रहे हैं शिया वक्फ बोर्ड के, उनको इस्लाम से बाहर कर दिया। कल डासना देवी मंदिर जी, डासना देवी मंदिर में उन्होंने सनातन धर्म कबूल किया, अपनाया और उन्होंने कहा ये मेरी घर वापसी है। लेकिन कुछ बातें उन्होंने पॉइंट आउट की हैं जिस पे बिल्कुल चर्चा होनी चाहिए। दोस्तों, उन्होंने कहा, Wasim Rizvi साहब ने कहा, यानी अब जितेंद्र नारायण जी ने साहब कहा कि मुझे इस्लाम से बाहर कर दिया गया, मेरे पे बहुत सारे कट्टरपंथी जो है मुझे धमकाते थे, मारने की धमकी देते थे, कह रहे हमारे को हर शुक्रवार को हमारे पे जो है इनाम दुगना कर दिया जाता था, हर शुक्रवार को। उन्होंने कहा कि मुगलों ने जो है ये परंपरा चलाई है कि हिंदुओं को ख़त्म करो। आज भी जो पार्टी मुसलमानों को सपोर्ट करती है, हिंदुओं के खिलाफ बोलती है, मुसलमान उसको सपोर्ट करते हैं। कह रहे मुसलमान जो है, जो वोटिंग की जो प्रतिक्रिया होती है, प्रक्रिया होती है, माफ़ कीजिएगा, सिर्फ उसमें हिस्सा इसलिए लेता है ताकि हिंदुओं को हरा सके, यानी कि उनको वोटिंग में कोई इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन किसी पार्टी को वोट इसलिए दो ताकि हिंदुओं को हरा सको। ये कहा है जितेंद्र नारायण जी ने उर्फ Wasim Rizvi साहब ने, जो इतने सालों तक इस्लाम धर्म में रहे और शिया वक्फ बोर्ड के जो है चेयरमैन रहे, वो अच्छे से सच्चाई जानते होंगे कि कहाँ तक जहर भरा हुआ है। देखिए, हम शुरू से कहते हैं कि हमारा धर्म जो है ना तो कभी किसी नफरत करना सिखाता है, लेकिन जो सत्य है उसको हमें झुकलाना भी नहीं चाहिए। और जो आदमी ये बोल रहा है उससे ज़्यादा सच तो कोई जानता नहीं होगा इस्लाम का या बनाया हुआ इस्लाम का। मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि जब भी ऐसे मुसलमान जब तक सामने नहीं आएंगे, ना इस्लाम सुधर सकता है ना देश सुधर सकता है। ऐसे लोग खासकर कल के दिन जो आए हैं वो वो भी यूपी चुनाव से बहुत पहले, मुसलमानों को अच्छा संदेश मिलना चाहिए कि हमारे हिंदू धर्म में किसी को अधिकार नहीं है कि इसको हिंदू धर्म से या सनातन धर्म से बाहर कर दो। तो कौन होता है किसी को ये कहने वाला कि उसको इस्लाम से बाहर करो? कोई जन्म से मुसलमान होता है, जन्म से हिंदू होता है, तो उसका ये जन्मसिद्ध अधिकार है कि वो किस धर्म में रहे किस धर्म में ना रहे। आप कौन होते हो उसको बाहर करने वाले? खैर, ये बहुत अच्छी बात हुई। एक चीज़ और कल के दिन हुई दोस्तों, जेएनयू, जेएनयू के स्टूडेंट्स फिर सड़कों पे निकले, बाबरी मस्जिद के नारे, बाबरी मस्जिद के सपोर्ट में नारे लगाए उन्होंने। वैसे मैं एक बात समझता हूँ कि जेएनयू के स्टूडेंट को सड़कों पे ही रहना चाहिए, वो वही डिज़र्व करते हैं, क्योंकि अभी जब तक बीजेपी रहेगी और 10 साल, 15 साल, 20 साल देश में, तो ऐसे बिल और ऐसे जो है वो आ, ये चीज़ें आती रहेंगी सामने, ऐसे वो जो है ऑर्डर देती रहेगी बीजेपी और ऐसे डिसीजंस आते रहेंगे, ऐसी चीज़ें सामने आती रहेंगी। अब जो है कृष्ण मंदिर बनना है मथुरा में, भगवान कृष्ण का भव्य मंदिर बनना है, तो ये सब चीज़ें आती रहेंगी यहाँ पे। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि अभी दस साल बीस साल तक यही सब चलता रहेगा, तो आप क्यों बार बार घर जाते हैं, अपने सड़कों पे ही रहिए ना। एक बार निकल गए हैं तो रहिए दस साल तक बीस साल तक वहीं पे। आप फिर जाएंगे घर पे, फिर वापस आएंगे, फिर दूसरा मुद्दा लेके उस पर नारे करेंगे। आप बाबरी मस्जिद है, कल को किसी और मस्जिद पे, कल को किसी और बिल पे। इससे अच्छा है बाबू कि तुम्हारी मांगें पूरी होनी नहीं है, तो दस बीस साल वहीं पे तंबू गाड़ के बैठ जाओ, कौन तुम्हें पूछ रहा है? हाँ, लेकिन कल का दिन जो था इन्होंने अंबेडकर को याद किया, अंबेडकर जी को याद किया, ठीक है, लेकिन ये अंबेडकर जी को याद करने वाले तब कहाँ रहते हैं जब ये मंदिरों की बात चलती है। जब मंदिरों की बात चलती है तब ये कहते हैं स्कूल कॉलेज बनाओ, हॉस्पिटल्स बनाओ। तो स्कूल कॉलेज बनाने वाले आज मस्जिद को क्यों सपोर्ट कर रहे हैं भैया? फिर तुम्हारी बाबरी मस्जिद भी नहीं बननी चाहिए थी। देखिए इस तरीके की हिपोक्रेसी जो होती है ना, और यहाँ पे जो है वो कन्हैया कुमार जी जो है उनको मौन व्रत जो है वो धारण कर लेते हैं, पता नहीं क्या उनके मुंह में ऐसा चला जाता है कि आपने मुंह में ले लेते हैं वो कि कुछ उनका मुंह ही नहीं खुलता है इस बारे में। भैया आप भी तो जे एन यू में रहे हैं ना, तो आप कैसे मंदिर मस्जिद को सपोर्ट करने लग गए? आपके लिए तो मंदिर भी एक समान होना चाहिए, मस्जिद भी एक समान होना चाहिए। यही अगर मंदिर वाले बोलते हैं कि हमें मंदिर बनाना है किशन जी का और ये मस्जिद तोड़ो, ये हमें जो है वो मथुरा में किशन जी का भव्य मंदिर बनाना है, तब कन्हैया कुमार का ट्वीट आता। लेकिन जे एन यू वाले जब मस्जिद के सपोर्ट में जो है नारे लगाते हैं तब कन्हैया कुमार या स्वरा भास्कर या कोई टी एम सी का कार्यकर्ता या कोई केजरीवाल का बंदा या कोई जो है दिल्ली सरकार का बंदा कोई ट्वीट नहीं करता। वैसे ही इनको हॉस्पिटल चाहिए, स्कूल चाहिए, कॉलेज चाहिए, लेकिन मंदिर को हटा के, मस्जिद को हटा के नहीं। कल का एग्जाम्पल आपको सही बताता हूँ कि जो Wasim Rizvi साहब यानी जितेंद्र नारायण जी ने बिल्कुल मुगलों की इस्लाम की सच्चाई सामने लाई है, उसके बाद भी अगर हम लोग नहीं सीखते हैं तो हम लोग बिल्कुल ढक्कन हैं, बिल्कुल कायर हैं। यूपी में एक और चीज़ है, कोई सीएम दोबारा रिपीट नहीं हुआ वहाँ पे कभी भी बहुत सालों तक। इस बार हमने वो चीज़ करके दिखानी है। यूपी से बैठे हुए जितने भी मेरे भाई हैं, मेरी बहनें हैं, योगी का आना बहुत ज़रूरी है, प्रदेश के लिए भी, देश के लिए भी, सनातन धर्म के लिए भी, देश की तरक्की के लिए भी। हर कोनों से, हर कायदे से बीजेपी का आना ज़रूरी है। अपने दम पर सीएम योगी का आना वापसी ज़रूरी है। देश में 2024 में मोदी का आना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात यह कि जिस तरीके से ओमाइक्रॉन वायरस जो है फैल रहा है, तेईस चौबीस केसेस अब तक पूरे देश में हो चुके हैं, थोड़ा उसके लिए भी ध्यान रखिएगा। थोड़ी सेफ्टी हमें दोबारा अपनानी है। और जो लोग ये कह रहे हैं कि मोदी की वैक्सीन है या इस्लाम में हराम है ये वैक्सीन, इस ढकोसलों को बिल्कुल इस पर ध्यान ना दीजिएगा। वैक्सीन बहुत ज़रूरी है, वैक्सीन लगवाइएगा प्लीज़। मेरे घर में सब वैक्सीनेटेड हैं, आप लोग भी वैक्सीन लगवाइए प्लीज़। चलते दोस्तों, और अब जो है नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट टॉपिक पर बहुत जल्दी वीडियो आएगी, शायद परसों या उसके अगले दिन ही आएगी। देखते रहिए दोस्तों, सपोर्ट करते रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय सनातन।